पिछली बार तो इस लिस्ट में आईश्रा सिंग का ही बोल बाला था फर्स नमबर पर आईश्रा सिंग थी यानि कि आपकी सबकी फेवरेट साई जोशी लेकिन अब साई जोशी के करेक्टर को छोड़े हुए आईश्रा सिंग को लगबग 18 दिन हो गए है यानि कि करीब बादा का समय अब हो चुका है तो देखिए इस लिस्ट से आईश्रा सिंग बाहर हो चुकी है अब आईश्रा सिंग इस लिस्ट में नहीं है क्योंकि उनका जो करेक्टर है सई का वो अब एंड हो चुका है लेकिन अगर आईश्रा इस लिस्ट में तो फिर आखिर कौन-कौ और ने बाजी मार ली है सभी top actresses को पीछे चोड़ते हुए प्रणाली ने इस लिस्ट में number one की position हासल कर ली है और यह बहुत बड़ी बात है क्योंकि प्रणाली जस्ट अभी newcomer है और बाकि सब अभी actresses जैसे रुपाली गांगुली तेजस्वी प्रकाश हो गई यह सब जो actresses हैं यह बहुत ही जादा पुरानी है इंडस्ट्री में और इनको काफी time हो गया बैरहाल इस लिस्ट पर नजर डालते हैं अगर देखिए इस लिस्ट पर हम नजर डाले तो number eight पर है आराधना ज चैरेक्टर प्ले करते हैं उसके अलावा जो पहले सुंबल तौकिर खान प्ले किया करती थी उसके बाद लीप आया और लीप के बाद अब देखिए जो है अब मेगा प्ले करती हैं उसके बाद नमबर पांच पर हैं प्रिया कपूर को भी बहुत जाधा पसंद किया जाता है अब आप कहेंगे कि प्रिया कपूर बड़े अच्छे लगते हैं त्री अभी फिलहाल चल रहा है और दिशा परमार इसमें प्रिया का रोल निभा रही हैं वो भी नंबर 5 पर हैं उनका fictional character भी काफी पसंद किया जा रहा है नंबर 4 पर है आप सब की फेवरेट अनुपमा रियानि के रुपाली गांगुली अनुपमा नो डाउट TRP में हमीशा नंबर 1 पर चाट बस्टर्स में रहता है शो लेकिन fictional character के जब बात करें तो नंबर 4 पर है अनुपमा नंबर 3 पर है प्रगती यानि की तेजस्वी प्रकाश जिनका शो अभी पिछले हफते ही ओफेर हुआ है लेकिन इसके बावजुद इस हफते उन्होंने मिड जुलाई तक की बात है ये तो मिड जुलाई तक उन्होंने अपनी जुगा इस लिस्ट में बनाई रखी है नंबर 3 पर है नंबर 2 पर है कथा कथा को भी बहुत ज़ादा प्यार दिया जा रहा है fictional character है नंबर 1 पर जैसा कि मैंने आपको बताया वो है प्रनाली राठोर यानि कि आप सब की फेवरेट ये रिष्टा के कहलाता है कि अक्षरा उन्हें भी काफी जादा पसंद किया जाता है फैन्स द्वारा बेरहाल इन में से आपका फेवरेट कोन है और आईशा सिंग जो इस लिस्ट में नंबर 1 की position पर थी पहले से ही उनको replace कर दिया गया है क्योंकि अब उनका जो character है वही end हो गया लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जल्दी आईशा बहुत बढ़ा comeback करने वाली है यानि कि एक अंट्री फिर से करने वाली है आशा सिंग आपको क्या लगता है comment section में हमें लिख कर जरूर बता दीजिए कब आके entertainment की खबरों के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते है मेरे YouTube चैनल को विचीज जनलिस्ट हिमा अशुर सोनी नमस्कार